ये मैंने रेडीमेड कुर्ती ले रखी हुई है, इसका नेक ऑलरेडी बना हुआ है, जैसा कि आप ये देख सकते हैं। ये मेरा कॉटन का Fabric था। तो आज मैं आपको इसकी cutting और stitching बताऊंगी। So hello friends, welcome to Riki Fashionworld. अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और प्रेस the bell icon. तो आइए हम इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए इस तरीके से ये मेरी कुर्ती थी, तो इसको बीच में से मैंने फोल्ड कर लिया है। जो लेंथ मुझे तैयार चाहिए वो मुझे 44 इंच चाहिए। तो ये जो कुर्ती है वो मेरी 45 इंच तक की है। तो ऊपर साइड पे जो डिज़ाइन है वो थोड़ा नीचे साइड पे 2-3 इंच छोड़ के है, तो इसलिए हम यहाँ पे इस तरीके से मेज़रिंग टेप को रख लेंगे। तो यहाँ पे हमने इसके शोल्डर का हाफ लेना है, तो शोल्डर का हाफ यहाँ से हम 7 इंच लेंगे, क्योंकि ये कुर्ती है, ये मैं स्लीवलेस बनाऊंगी तो इसलिए मैंने 7 इंच रखा है। आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। अब हम इसके इस लाइन को हम सीधा कर लेंगे। ये मैं 34 साइज़ के अकॉर्डिंग बना रही हूँ। अब यहाँ से हम इसके आर्म होल की मार्किंग करेंगे। तो आर्म होल आप यहाँ से 7 इंच रख लीजिए, ज़्यादा क्योंकि ये स्लीवलेस है इसलिए हम 7 इंच ही रखेंगे। यहाँ से हमें इसके बस लाइन की मार्किंग करनी है, तो चेस्ट का 4, उसको आप फोर से फोर से डिवाइड करिए और उसमें 2 इंच प्लस कर लीजिए। तो देखिए यहाँ से हम 2 इंच इस तरीके से स्ट्रेट रखेंगे फिटिंग के लिए। अब देखिए हम यहाँ से हम शोल्डर टू जो वेस्ट के लिए निशान लगाएंगे, जो कमर की नाप लेंगे, हम यहाँ पे 14 इंच पे रखा मैंने, और यहाँ पे हम चाक ओपन करेंगे तो आप 90 से 21 इंच के बीच में रख सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से निशान लगा लेना है। यहाँ से हमने इसके वेस्ट का 4 लेना है और 2 इंच का मार्जिन ले लेना है। आपकी जितनी भी वेस्ट है उसको 4 से डिवाइड करिए और 2 इंच प्लस कर लीजिए। सेम ऐसे ही हमें हिप का 4 लेना है और उसमें आपको 2 इंच प्लस कर लेना है। आप 1.5 इंच भी लूजिंग के लिए रख सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से मैं मैंने मेज़रमेंट के अकॉर्डिंग ही निशान लगा लिए हैं। अब देखिए इस निशान को हमने इस तरीके से रखा, बिल्कुल तिरछा नहीं मिलाना है, हम इसमें थोड़ा सा शेप देंगे कुछ इस तरीके से। अब यहाँ पे हमें इसके आर्म होल की जो राउंड का शेप लगाते हैं, क्योंकि ये फ्रंट पार्ट है मेरा, तो इसमें हम 1 इंच पे रख के इस तरीके से हम निशान लगा लेंगे और अंदर देखिए इस तरीके से हमने शेप दे दिया और अंदर हमें थोड़ा सा अंदर ले जा कर के शेप दे देना है कुछ इस तरीके से। अगर आपको शोल्डर और कम पहननी हो तो आप शोल्डर कम भी रख सकते हैं। यहाँ से जो नेक की विड्थ रखेंगे, इस नेक के अकॉर्डिंग आप चेक कर लीजिए कितनी है, उसमें आप हाफ इंच कम करने के बाद से इस तरीके से निशान लगा लीजिए और यहाँ पे हाफ इंच डाउन कर लेंगे shoulder to neck to shoulder पे। तो देखिए इस तरीके से मैंने मार्क कर लिया। यहाँ पे देखिए मैं आपको समझाने के लिए इस तरीके से निशान लगा देती हूँ ताकि आपको ये अच्छे से समझ में आ जाए। देखिए इस तरीके से हमने ये अच्छे से निशान लगा लिया है। अब हमें यहाँ पे बॉटम का निशान लगाना है। अगर आप इसको थोड़ा सा तिरछा रखना चाहते हैं तो आप इस तरीके से, जैसे मैंने ऊपर 9 इंच, इंच पे रखा था, तो आप यहाँ पे 11 से 12 इंच रख सकते हैं। आप अपने Fabric के अकॉर्डिंग रख सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से आप रख के तिरछा सा निशान लगा लीजिए। बिल्कुल तिरछा नहीं रखना है, नोक नहीं निकालनी है, इस बात का आपको ध्यान देना है। अब देखिए क्योंकि मैं थोड़ा सा इसे स्ट्रेट लुक दूंगी तो यहाँ से मैं सिर्फ टेन इंच पे रखूँगी और यहाँ पे दो इंच का मार्जिन ले लूँगी और इस निशान को हमने ऐसे ही मिला देना है। ये देखिए इस तरीके से मैंने ये निशान मिला दिया है। अब इस जो हम बिल्कुल सिंपल सी मार्किंग थी, आप इस तरीके से कोई सा भी जो रेडीमेड वाले Fabric होते हैं कुर्ती के बने हुए, आप इस तरीके से रख करके आराम से मार्किंग कर सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से मैंने मार्क कर लिया था। अब हमने जितनी भी मार्किंग है उसकी हमने cutting कर लेनी है। नेक की cutting हम बाद में करेंगे क्योंकि हम इसे पेस्टिंग से बनाएंगे, जिसे हम फ्यूज़न पेपर भी बोलते हैं। अब देखिए यहाँ पे इसे हम इस तरीके से साइड से कट कर लिया। इसमें एक्स्ट्रा मार्जिन नहीं रखना है क्योंकि मैंने इसमें ऑलरेडी मार्जिन ऐड करके रखा हुआ है। तो देखिए यहाँ से हमने इसे कट कर लिया। ये जो इस कुर्ती की जो नेक है वो राउंड नेक थी। अगर आप जैसे भी आपका डिज़ाइन हो उसके अकॉर्डिंग आप सेम यही मेथड से बना सकते हैं। अब बैक पार्ट के लिए देखिए हमने बीच में से फोल्ड करके बिछा लिया है, सेम ऐसे ही जैसे फ्रंट पार्ट था। अब हम देखिए इसकी मार्किंग करनी है, तो जैसे निशान हमने लगाया है बस उसी पे आपको उसका आउटलाइन ड्रॉ कर लेना है। देखिए कुछ इस तरीके से हम ड्रॉ कर लेंगे। यहाँ पे भी अंदर साइड को ड्रॉ कर लीजिए, इसमें प्रॉब्लम नहीं होगी। अब जब सिलाई करोगे तो आपको ये आइडिया हो जाएगा। अब नीचे का जो बॉटम था वहाँ पे भी हमने निशान लगा लिया है। इस Fabric को हम हटा देंगे। अब ये जो निशान थे इनको आप इस तरीके से डार्क कर लीजिए। देखिए यहाँ पे हमने इसे डार्क किया, यहाँ पे भी हमने मिला लेना है। दो इंच स्ट्रेट आने के बाद इस तरीके से निशान लगा लीजिए। अब जो अंदर जो हमने इस, क्योंकि ये बैक पार्ट है तो इसमें हमें अंदर की गहराई का शेप नहीं देना है, इसलिए हम हाफ इंच और बाहर साइड को निशान लगा लेंगे। अब देखिए cutting करने से पहले से मैं पिन अप कर लूँगी ताकि जो Fabric है वो बिल्कुल बराबर से कटे और ये इधर उधर नहीं खिसके। तो देखिए इस तरीके से ये हमने यहाँ पे इसे पिन अप कर लिया है। अब हमने इसकी cutting कर लेनी है। तो इसमें सेम ऐसे ही इसमें भी मार्जिन हमें ऐड नहीं करना है, जैसे निशान है उसके ऊपर ही हम इसे कट कर लेंगे। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और प्रेस the bell icon, जिससे आपको मेरी अपकमिंग वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहे और आप मेरी वीडियो सबसे पहले देख सकें। तो देखिए इस तरीके से ये बैक पार्ट की भी cutting कर दी है मैंने और फ्रंट की मैंने cutting कर रखी थी जैसा कि आपको दिखाया था मैंने। अब देखिए इसमें हमें इसके पहले नेक को बनाना है। तो नेक को बनाने के पहले यहाँ पे छोटा सा आप कट लगा लीजिए इसके मिड में, और यहाँ पे भी आप एक छोटा सा कट लगा लीजिए ताकि जब आप इसे इसमें stitching करें तो इसमें आराम से stitching हो जाए और प्रॉब्लम नहीं हो। तो इसलिए हमने यहाँ पे छोटे छोटे दो कट लगा दिए हैं। अब मैं इसे आपको Fabric को ओपन करके दिखा देती हूँ ताकि आपको देखिए इस तरीके से ये नज़र आएगा फ्रंट साइड से। अब हमने इसके नेक को तैयार करना है। तो नेक मैं आपको दो तरीके से बताऊंगी। आप इसे आप चाहें तो कट करके भी आराम से बना सकते हैं, या फिर मैं आपको बहुत इजी मेथड बताऊंगी। देखिए मैंने पेस्टिंग पे पेस्टिंग को Fabric पे रख के पेस्ट कर लिया था। अब देखिए इस तरीके से आपको अब नॉर्मल इस तरीके से रख लीजिए। रखने के बाद इसे आप अच्छे से पहले पिन अप कर लीजिए इस Fabric को। पिन अप करने के बाद ये मैं आपको फ्रंट पार्ट की बता रही हूँ, बैक पार्ट के लिए मैं बहुत इजी है वो भी मैं आपको दिखाऊंगी। तो पहले आप इस तरीके से अगर आपके नेक पे इस तरीके से डिज़ाइन है तो आप पहले इसे पिन अप कर लीजिए। पेस्टिंग वाला साइड जो है वो मैंने नीचे रखा हुआ है। अब देखिए इसके ऊपर जहाँ पे ये डिज़ाइन बनी है उसके साइड से मतलब एक दो सेंटीमीटर छोड़ के आपको इसमें सिलाई लगानी है। तो मैं आपको बैक नेक की मार्किंग बता देती हूँ। देखिए यहाँ पे हमने 2.5 इंच रखा, आप 7.5 इंच भी रख सकते हैं। नेक की जो विड्थ थी और नेक की जो लेंथ रखनी है वो मुझे 7.5 इंच रखनी है। यहाँ से भी हम इस तरीके से रख लेंगे और हमें नेक जो है राउंड नेक बनाना है। तो देखिए मैंने राउंड नेक इस तरीके से ड्रॉ कर लिया। ड्रॉ करने के बाद आप मार्जिन दो से तीन इंच तक रख सकते हैं। अब या तो पूरा ये जो बचा हुआ Fabric है वो भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं इसके नेक की जो ड्राफ्टिंग के लिए। अब जो एक्स्ट्रा पीस था उसे हमने इस तरीके से निकाल दिया है। ये कुछ इस तरीके से आएगा। तो आपको Fabric को बीच में से फोल्ड कर लेना है और हाथ से जब टैप करेंगे तो दूसरे साइड पे भी आपको सेम यही निशान मिल जाएगा। ये देखिए इस तरीके से हल्के हाथ से प्रेस करेंगे तो दूसरे साइड पे भी आपको निशान मिल जाएगा। उस निशान को आप डार्क कर लीजिए। ये मेरा बैक नेक के लिए था ये, और फ्रंट नेक के लिए मैं आपको इसमें सिलाई करके दिखाऊंगी। तो पहले हम इसे भी अच्छे से लगा देते हैं। इसे जो नेक कुर्ती का जो सीधा वाला साइड है उसके ऊपर हम इस तरीके से रखेंगे। मिड को मिड से मिला के रखना है, इसलिए आप यहाँ पे चाहे तो पिन अप कर लीजिए या अगर अगर आप बिगनर हैं तो इस पर कच्ची सिलाई लगा लीजिए हाँ इसके मिड में। उसके बाद आप इसके नेक के साइड पे भी छोटे छोटे टाँके लगा सकते हैं। मैं इसे पिन लगा करके सिक्योर कर रही हूँ ताकि जब इसमें सिलाई करूँ तो जो मेरा नेक है वो इधर उधर नहीं खिसके। तो देखिए यहाँ से हमने इसे पिन अप कर लिया। अब हमने इसमें सिलाई लगानी है तो मैं आपको पहले फ्रंट नेक पे बताऊंगी, फिर उसके बाद ये बैक नेक के ऊपर सिलाई करके दिखाऊंगी। तो मैं देखिए मेरा फ्रंट नेक था तो फ्रंट नेक के ऊपर आप नॉर्मल अगर आपके पास इस तरीके से एम्ब्रॉयडरी वाला सूट है तो आप इसके नेक के ऊपर कच्ची से मतलब सुई से ही मतलब जो नीडल है उसी से आप इस पर सिलाई लगा लीजिए। तो आपको पेस्टिंग पे जो है सेम यही डिज़ाइन आपको मिल जाएगी। देखिए इस तरीके से आप मैंने इसमें देखिए सिलाई जो कर ली थी, सिर्फ थ्रेड नीडल से ही करी थी, थ्रेड वगैरह निकाल दिया था मैंने। तो देखिए इस तरीके से आप बना सकते हैं।
इस तरीके से आपको नेक मिल जाएगा, या फिर मैं आपको दूसरा मेथड बता देती हूँ। नेक को देखिए इसके ऊपर फ्रंट साइड पे रखिए, जो पेस्टिंग वाला साइड है, जैसे हम नॉर्मल बनाते हैं नेक को, इस तरीके से आप फ्रंट नेक को इस तरीके से ऊपर साइड पे रख लीजिए, जो Fabric का सीधा वाला साइड है, और इसे पिन अप कर लीजिए। पिन अप करने के बाद अब हमने इसमें सिलाई लगानी है, तो जो कुर्ती वाला साइड है उसे हम उल्टी साइड पे कर लेंगे। और देखिए यहाँ पे डिज़ाइन जो दिख रही है उसके ऊपर ही आप नॉर्मल सिलाई लगा लीजिए। ये सबसे इजी मेथड है। अगर आप इस तरीके से भी सिलाई लगाएंगे तो जो डिज़ाइन है वो बिल्कुल सेम आएगी। तो आप ऐसे भी बना सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से ये हमने नेक के ऊपर सिलाई लगा ली है। ऐसे ही हम जो बैक वाला नेक है उसे भी सेम ऐसे ही रेडी कर लेंगे। तो जो बैक वाला नेक है उसके भी बिल्कुल किनारे से जो पेस्टिंग पे जो हमने निशान लगाया है उसी पे हमने सिलाई लगा लेनी है। तो देखिए बहुत इजी मेथड है, आप इस तरीके से आसानी से नेक बना करके रेडी कर सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से यहाँ पे मैंने ये पूरे पे सिलाई लगा दी है। सिलाई लगने के बाद जो नेक है वो कुछ इस तरीके से नज़र आएगी, बिल्कुल बराबर सा डिज़ाइन है ये। अब देखिए हमने अंदर की जो cutting है वो करनी है, तो सारे पिंस वगैरह मैंने निकाल दिए हैं। अब देखिए बिल्कुल किनारे से मतलब हाफ इंच छोड़ करके आपको इस तरीके से जो एक्स्ट्रा पेस्टिंग है उसे हम निकाल लेंगे कुछ इस तरीके से। अब देखिए इसमें हमें छोटे-छोटे कट लगाने हैं, तो कट लगाते समय आपको इस बात का ध्यान देना है कि जो आपका एक्स्ट्रा Fabric है वो एक्स्ट्रा कट नहीं होना चाहिए और ना ही थ्रेड। तो इस बात का ध्यान देते हुए आपको इसमें छोटे-छोटे कट लगा लेने हैं और जो Fabric है वो हम अंदर साइड को मोड़ लेंगे। मोड़ने के लिए आप इसमें आयरन का यूज़ कर सकते हैं, विदाउट आयरन ये अच्छे से फिनिशिंग नहीं आएगी। तो इसमें मैं आयरन करूँगी तो सेम ऐसे ही हमने जो फ्रंट वाला नेक है उसकी भी हमें ऐसे ही cutting कर लेनी है, जैसा कि आप ये देख सकते हैं। अब इसमें भी हमें छोटे-छोटे इस तरीके से कट लगाने हैं। कट लगाने के बाद इसे भी जो एक्स्ट्रा Fabric है वो अंदर साइड को हम इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे। अगर आप इसमें पाइपिंग का बनाना चाहते हैं, लुक देना चाहते हैं, तो जो पेस्टिंग वाला साइड था उसको आप थोड़ा सा बाहर साइड को निकाल सकते हैं। तो देखिए मैंने बैक नेक पे इस तरीके से आयरन कर लिया था और फ्रंट नेक इस तरीके से नज़र आएगा। अब हमने इनके शोल्डर को ज्वाइन करना है, तो फ्रंट नेक इस तरीके से नीचे रखा मैंने। अब बैक वाला जो नेक है उसको हम इस तरीके से रखेंगे, दोनों शोल्डर को शोल्डर से मिलाया, बैक वाले शोल्डर को इस तरीके से फ्रंट के ऊपर रखेंगे और यहाँ पे से देखिए कवर कर लेना है इस तरीके से।
कवर करने के बाद देखिए बिल्कुल बराबर सा आया है। यहाँ पे हम इसे पिन अप कर लेंगे। ये देखिए कुछ इस तरीके से पिन अप किया। सेम ऐसे ही बैक वाले देखिए नेक को इस तरीके से हमने रखा शोल्डर के ऊपर और यहाँ पे इसे बराबर से रखने के बाद यहाँ पे आपको पिन अप कर लेना है। अगर आप बिगनर हैं तो पहले कच्चा कर लीजिए, फिर उसके बाद आप इसके ऊपर सिलाई लगा सकते हैं। तो मैं आपको इसमें सिलाई लगा करके दिखाती हूँ। तो ये आप देख सकते हैं इस तरीके से मैंने दोनों शोल्डर को अटैच कर लिया। आप देख सकते हैं इसमें कितनी फिनिशिंग आती है। तो आप भी इस तरीके से दोनों शोल्डर को स्टिच कर सकते हैं। ये देखिए कितना ब्यूटीफुल सा लुक आ रहा है। अब हमने इसकी साइड की फिटिंग का निशान जो है वो लगाना है। फिर उसके ऊपर आपको नॉर्मल सिलाई कर लेनी है, जो निशान रहेगा उसके ऊपर ही। तो आप जैसे ये निशान देख रहे हो एक साइड पे है तो दूसरे साइड पे निशान के लिए आप चाहें तो इस तरीके से मेजरिंग टेप को ये मिड है जो वहाँ से आप हाफ हाफ करके दोनों साइड पे निशान लगा सकते हैं। आपका जो भी मेज़रमेंट हो उसके अकॉर्डिंग आप निशान लगा लीजिए। तो देखिए या तो सिंपल सा मेथड ये है, आप इस तरीके से निशान लगा लीजिए, या फिर आप जो हमने दूसरे साइड पे निशान लगाया था उस निशान को आप डार्क कर लीजिए इस तरीके से। ये देखिए बहुत इजी तरीके से आप आसानी से, टाइम भी वेस्ट नहीं होगा और इस तरीके से आपको निशान लगा लेना है। और Fabric को बीच में से फोल्ड करेंगे और हाथ से टैप करेंगे तो दूसरे साइड पे भी आपको यही निशान मिल जाएगा। उस निशान को आप डार्क कर लीजिए और इसके ऊपर नॉर्मल सिलाई लगा लेनी है। तो मैं आपको सिलाई लगाने के बाद दिखाती हूँ। मैंने सिलाई लगा ली थी। अब हमने साइड का जो चाक है वो बनाना है। तो चाक के लिए देखिए इस तरीके से Fabric को बीच में से फोल्ड कर लेंगे। यहाँ पे इस तरीके से जो एक्स्ट्रा रहेगा, अगर आपको ज़्यादा पहनना है तो आप रख सकते हैं, या फिर आप स्ट्रेट ही इस तरीके से मोड़ते जाइए और इसके ऊपर आप आयरन कर लेंगे तो इसमें बहुत ही अच्छा सा लुक आएगा। मैं इसमें हेमिंग करूँगी, इसलिए मैं इसे सिर्फ पिनअप कर रही हूँ। अगर आप इस पर सिलाई लगाना चाहें तो सिलाई भी लगा सकते हैं। देखिए यहाँ से हमने पिनअप कर लिया, पूरे पे पिनअप कर लेंगे। पहले आप इसे पिनअप करने से पहले आप इस पर आयरन कर लीजिए, फिर उसके बाद आप इस पर पिनअप करने के बाद चाहे आप इस सिलाई लगा लीजिए या फिर आप इस पर हेमिंग कर लीजिए, आप जैसे भी कंफर्टेबल हो आप बना सकते हैं। सेम ऐसे ही दूसरे साइड पे भी हम इस तरीके से Fabric को मोड़ा, यहाँ पे पिनअप करा, बहुत आसानी से चाक बन करके रेडी हो जाएगी। साइड की जो साइड की स्लिट होती है, अगर आप इसमें पेस्टिंग का यूज़ करना चाहते हैं कि आपका जो Fabric है वो मुड़े नहीं, तो आप यहाँ पे साइड में जो हमने जो ये बना रहे हैं हम स्लिट, वहाँ पे आप पेस्टिंग का भी यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से हमने रख लिया और यहाँ पे भी पिनअप कर लेना है और इसके ऊपर आपको हेमिंग या फिर सिलाई लगा लेनी है। और जो स्लीव का है यहाँ पे आपको पट्टी अटैच करनी है, जैसे आप स्ट्रिप कट कर लीजिए और यहाँ पे इसके पूरे राउंड अटैच कर लीजिए शोल्डर पे, सॉरी स्लीव्स पे। तो देखिए इस तरीके से मैंने आर्म होल के साइड पे मैंने Fabric को अटैच करके डिज़ाइन बनाई हुई थी अपनी मशीन से ही। तो इस तरीके से आप ये देख सकते हैं कि इतनी ब्यूटीफुल सी sleeveless Kurti बन करके रेडी हो चुकी है। ये इस मेरी स्ट्रेट कुर्ती थी। तो होप you like it. अगर आपको आज की मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करना ना भूलिए अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो। और वीडियो से रिलेटेड अगर आपके पास कोई क्वेश्चन है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं उसके रिप्लाई आपको ज़रूर दे दूँगी। और एक और चीज़, अगर आपको कोई डिज़ाइन बनवानी हो तो आप मुझे इंस्टा पे भी इमेज शेयर कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thanks for watching, thank you.